गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं चैप्टर 14 जो कि एरिया से रिलेट करता है, जिसमें हमें बहुत सारे एरिया से रिलेटेड क्वेश्चन मिलने वाले हैं। कुछ शेप्स के एरिया के फॉर्मूले मैंने यहाँ लिखे हैं, जो हमें 14 चैप्टर में काम आएँगे, जिसमें सबसे पहले है एरिया ऑफ स्क्वायर। अभी इतनी सिंपल सिंपल चीज़ें हैं कि आपको आनी ही चाहिए अब तक इस क्लास में। जो दो नए फॉर्मूले आपको मिलेंगे, वो दोनों फॉर्मूले मैंने नीचे समझाए हैं। सबसे पहले एरिया ऑफ स्क्वायर जो है उसका फॉर्मूला होता है साइड मल्टीप्लाई बाय साइड, यहाँ हम कह सकते हैं साइड का स्क्वायर, ठीक है। स्क्वायर का मतलब होता है उसी नंबर को, यानी साइड को साइड से मल्टीप्लाई कर दो। किसी की साइड फोर है तो उसको फोर से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या बन जाएगा, फोर का स्क्वायर हो जाएगा। सेकंड फॉर्मूला है रेक्टेंगल का, एरिया ऑफ रेक्टेंगल। रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ, या हम कह सकते हैं इसको एल इंटू बी। ये दोनों ही सिंपल चीज़ें थी इसलिए मैंने ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं किया। एक स्क्वायर जो होता है उसकी साइड आपको पता है, एक रेक्टेंगल जो होता है उसकी लेंथ कौन सी होती है, ब्रेड्थ कौन सी होती है आपको पता है, ठीक है। जो लंबे वाली साइड उसकी लेंथ होती है, जो छोटे वाली साइड उसकी ब्रेड्थ होती है। एल इंटू बी हो जाएगा area of rectangle. Third formula है एरिया ऑफ ट्रायंगल। ट्रायंगल जो होता है बहुत साइड बहुत टाइप का होता है, लेकिन उसमें जो 90 डिग्री वाला ट्रायंगल जो आएगा आपके, जिसमें 90 डिग्री बन रहा होगा, उस ट्रायंगल का क्या फॉर्मूला होता है, half multiply by base multiply by height, या हम इसको शॉर्ट में कह सकते हैं half into B into H. अब जो आपके दो शेप आएंगी वो थोड़ी हार्ड हैं, जिसमें ट्रेपीजियम एक शेप है, इसका क्या फॉर्मूला होता है, half multiply by sum of parallel sides and multiply by height. हम आपको समझा दूं पैरेलल साइड क्या है और ये हाइट क्या है। पहले इसके फॉर्मूले को शॉर्ट लिखते हैं, हाफ मल्टीप्लाई बाय इसकी एक साइड जो है पैरेलल वो ए है, दूसरी साइड जो है वो बी है, दोनों को प्लस करेंगे और एच से मल्टीप्लाई करा देंगे और उसका हाफ कर देंगे, तो ये एरिया ऑफ ट्रेपिजियम का फॉर्मूला हो जाएगा। यहाँ मैंने क्या एक्सप्लेन किया है, ये एक ट्रेपिजियम शेप होती है जिसमें एक पेयर पैरेलल लाइन का होता है और बाकी जो दो लाइनें होती हैं वो पैरेलल नहीं होती हैं, ठीक है। तो जो कोई भी एक लाइन उसकी है वो ए है, जैसे मैंने इसमें ऊपर ए रखा है, नीचे वाली लाइन को बी रखा है, तो ये जो दो पैरेलल लाइन है इन दोनों का सम आपको यहाँ यूज़ करना है, ये रहा। और जो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है, जो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है वो इसकी हाइट होती है, वो एच हो गया। लास्ट जो शेप आपके इस चैप्टर के लिए वो है रोम्बस। रोम्बस क्या होता है, एक स्पेशल शेप होती है, स्क्वायर जैसी लगती है। तो इसका फॉर्मूला क्या है, half multiply by half multiply by product of diagonal. Simple सा है, जो उसके डायगोनल होंगे उनका मल्टीप्लाई कर दो। एक रोम्बस में दो डायगोनल होते हैं, D one and D two, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो और उसका हाफ कर दो। अभी रोम्बस जैसी शेप है, इसमें इसके एक वर्टेक्स से दूसरे वर्टेक्स को जो लाइन ज्वाइन कर रही है वो इसका डायगोनल, मैंने यहाँ डायगोनल टू नाम दिया है, जो ये वाला डायगोनल है इसका, इसका नाम मैंने डायगोनल वन दिया है। तो डायगोनल वन को डायगोनल टू से मल्टीप्लाई करके उसका हाफ कर देंगे तो क्या होगा, एरिया ऑफ रोम्बस।
अब हम आपकी एक्सरसाइज स्टार्ट करने वाले हैं। एक्सरसाइज 14.1 जिसके क्वेश्चंस का सॉल्यूशन मैं यहाँ करूँगा। फर्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें आपको क्वेश्चन में दिया था लेंथ ऑफ पैरेलल साइड्स, और ऊपर हमने फॉर्मूले में देखा था पैरेलल साइड की जो लेंथ है वो एक छोटी और एक बड़ी होती है। तो कोई भी एक, यानी मैंने ए बनाया और दूसरे को बी बनाया, एक टेन सेंटीमीटर दूसरी सिक्सटीन सेंटीमीटर है। फिर इसमें क्या दिया था क्वेश्चन में, डिस्टेंस बिटवीन देम, वो जो दो दोनों पैरेलल लाइन्स थे उनके बीच का डिस्टेंस कितना है, एट सेंटीमीटर है। यहाँ डायग्राम से समझते हैं, ये तो ए है, ए इज़ इक्वल टू, और ये है B, B is equal to sixteen centimetre, और इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है स्केल से मेजर करने पे इनका जो डिस्टेंस आता है, क्योंकि हर जगह डिस्टेंस सेम रहेगा इसलिए इसको हाइट भी बोल सकते हैं। तो इन दोनों का जो डिस्टेंस है, जो हाइट है वो एट सेंटीमीटर है। तो आपको इसमें निकालना क्या है, find the area of the trapezium. Area of trapezium is equal to, आपको अभी फॉर्मूला पीछे सिखाया था, फॉर्मूला क्या होता है, half multiply by A plus B, short में लिखा है मैंने क्योंकि उसके दोनों पैरेलल साइड्स का सम है, मल्टीप्लाई बाय हाइट। नेक्स्ट हम देखिए क्या होता है, one upon two multiply by A है इसका टेन और बी है सिक्सटीन, तो ten plus sixteen multiply by H, H question में है eight centimetre, eight centimetre. Next step में क्या होगा, half multiply by ten plus sixteen होता है twenty six, twenty six multiply by eight. और अगर लास्ट स्टेप अब देखी जाए तो आपको यहाँ थोड़ा ध्यान देना है, जो वीक बच्चे हैं उनके लिए स्पेशली मैं बोल रहा हूँ कि आपको ये डिवाइड करना आना चाहिए। जिसको नहीं समझ में आता है क्या करना है, मैं एक बार समझा भी देता हूँ। ये जो वन अपॉइंट टू है इसके साथ में ट्वेंटी सिक्स मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो ये जो ट्वेंटी सिक्स है इसके नीचे भी जैसे वन के नीचे ऐसे टू लगा है ना, ट्वेंटी सिक्स के नीचे भी ऐसे वन लगा है और इस एट के नीचे भी वन लगा है। तो आपको क्या मल्टीप्लाई करना है हमेशा, नीचे वाले नंबर को तो नीचे वाले नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये तो हो जाएगा two multiply by one multiply by one, और ऊपर वाले नंबर को ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, one multiply by twenty six multiply by eight, one multiply by twenty six multiply by eight. एक तरीका, एक तरीका तो इसका ये है, हम इसको ऐसे एक बार लिखते हैं। देखो वन की कोई वैल्यू नहीं होगी यहाँ, किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे वन ही रहेगा, तो यहाँ भी वन और यहाँ भी वन मैंने हटा दिया, ऊपर क्या बचा twenty six multiply by eight divided by two, ये ऐसे लिखा जाएगा और ऐसे बोला जाएगा। तो ये जो दोनों नंबर आपस में ऊपर और नीचे हैं ये डिवाइड हो सकते हैं एक दूसरे से, ठीक है। तो आपको ऐसा नंबर सोचना है जो दूसरे नंबर से डिवाइड हो जाए, जैसे टू वन जा टू, टू फोर जा एट होता है, तो मैंने इन दोनों को सिंप्लीफाई कर लिया, छोटा कर लिया। तो अब नीचे जो वन बचा है उसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी, तो ऊपर क्या नंबर बचे twenty six multiply by four. अगर आपको ट्वेंटी सिक्स की टेबल याद है तो ट्वेंटी सिक्स फोर जा होता है वन हंड्रेड फोर, तो twenty six into four one hundred four इसका पहले का। अच्छा ये एरिया है इसलिए इसके लास्ट में लिखा जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो दिखने में ज़रूर हार्ड होगा, लेकिन इतना हार्ड नहीं होगा अगर आप उसका डायग्राम समझ जाएंगे तो। इसको क्वेश्चन लिखता हूँ मैं।
क्वेश्चन नंबर टू, ये आपके 14.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर टू है। इसका डायग्राम दिखने में हार्ड है, लेकिन अगर आपको समझ में आ गया तो आपको बहुत ईजी लगेगा। ये एक तरह की डिज़ाइन है, मैं भी आपको बना के बताता हूँ। क्वेश्चन में ये आपकी डिज़ाइन दी हुई है, ठीक है। ये जो डिज़ाइन है, इस डिज़ाइन को अगर आप ध्यान से देखोगे, इस डिज़ाइन में मुझे यहाँ एक ट्रेपेजियम नज़र आ रहा है। देखो आप समझना, ऐसे ध्यान से देखना, ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है, ठीक है, ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है और दूसरी लाइन जो बची हुई है दोनों पैरेलल नहीं है, तो एक ट्रेपेजियम है। तो ये वाला जो हिस्सा ग्रीन कलर वाला ये एक ट्रेपेजियम नज़र आ रहा है मुझे, ये वाला हिस्सा ग्रीन वाला एक ट्रेपेजियम है। तो ट्रेपेजियम की अगर हम बात की जाए, हम बात करें ट्रेपेजियम, तो इसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ ट्रेपेजियम है इसमें। इसका मतलब अगर आप एक ट्रेपेजियम का एरिया निकालोगे तो उसको अगर हम एट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सारा इस सारी शेप का एरिया आ जाएगा, डिज़ाइन का हमें एरिया पता चल जाएगा। और क्वेश्चन में हमें यही पूछा है कि इस डिज़ाइन का क्या एरिया है। इसके लिए आप क्या करोगे, इसके लिए आपको ध्यान देना है कि आप जो चीज़ें ज़रूरी हैं, देखो पहले फॉर्मूला लगाते हैं area of trapezium, area of trapezium याद करते हैं, ठीक है। ट्रेपेजियम के एरिया का फॉर्मूला क्या है, half multiply by half multiply by A plus B multiply by H, यहाँ ब्रैकेट में लगा दिया एक्स्ट्रा। अच्छा, ये जो ए बी और एच है, ये तीनों अगर मुझे वैल्यूज़ पता हो तो मेरा काम आसान हो जाएगा इस फॉर्मूले में वैल्यूज़ को रखना। तो क्वेश्चन में मुझे ये सारी वैल्यूज़ दी हुई हैं। क्वेश्चन में मुझे जो छोटे वाली साइड है उसकी लेंथ दी है, जो बड़े वाली साइड है उसकी लेंथ दी है। छोटी वाली लेंथ है सिक्स सेंटीमीटर की है, ठीक है, और जो बड़ी वाली लेंथ है वो एट सेंटीमीटर की है। इन दोनों के बीच का डिफरेंस दिया है फोर सेंटीमीटर। ये यहाँ इन दोनों के बीच का डिफरेंस है, देखो यहाँ भी सेम रहेगा, यहाँ भी सेम रहेगा और यहाँ भी सेम रहेगा। इन दोनों लाइन की बात कर रहे हैं, ये लाइन और इस लाइन के बीच का डिफरेंस जो है वो फोर सेंटीमीटर है। तो आपको सारी चीज़ें पता है, ये ए है, ये बी है और ये एच है, तो इसको फॉर्मूले में रखेंगे। पहले आप एक काम करो कि ए इज़ इक्वल टू क्या है, बी इज़ इक्वल टू क्या है और एच इज़ इक्वल टू क्या है, तीनों चीज़ें लिख लो, क्वेश्चन में काम आएंगी और गलत नहीं होगा। ए हमारे पास क्वेश्चन में है सिक्स, सिक्स सेंटीमीटर, बी हमारे पास क्वेश्चन में है एट सेंटीमीटर और एच हमारे पास क्वेश्चन में है फोर सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर। तो आपको सिर्फ करना क्या है, ये जो ए है वहाँ सिक्स रखना है, बी है वहाँ एट रखना है और एच है वहाँ फोर सेंटीमीटर रखना है। आपका फॉर्मूला सही हो जाएगा। हाफ मल्टीप्लाई बाय, मैं लिखना शुरू करता हूँ, हाफ मल्टीप्लाई बाय ए हमें क्वेश्चन में रखना है six plus eight multiply by four. Okay, पहले हम इन्हें ऐड करेंगे, ठीक है, one upon two multiply by six plus eight होता है फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय फोर। अभी क्वेश्चन में हमने पीछे करने का तरीका देखा था कि कैसे सॉल्व करना है इनको, तो आप ये भी कर सकते हो fourteen multiply by four upon two. अब इन दोनों को क्या करना है, हमें डिवाइड करना है। डिवाइड करने का सही तरीका यूज़ करना, टू वन जा एंड टू टू जा, ये टू से डिवाइड होता है। उसके बाद सिर्फ क्या बचा है, फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय टू, और फोर्टीन टू जा कितना होता है, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर स्क्वायर। ये अभी आंसर नहीं आया है, ठीक है। ये आंसर क्यों नहीं है, क्योंकि सिर्फ इस डिज़ाइन का एरिया है, ये इस डिज़ाइन का एरिया है, और ऐसे क्वेश्चन में कितनी डिज़ाइन है, टोटल एट डिज़ाइन है, तो हमें इसको एट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ मैं लिखूँगा total area of design is equal to total area of design is equal to, अब ये फॉर्मूला मैं बना रहा हूँ या कोई ऐसा फॉर्मूला होता नहीं है, area of trapezium multiply by eight. क्यों मल्टीप्लाई एट किया, क्योंकि टोटल इस क्वेश्चन में एट डिज़ाइन थी, one two three four five six seven eight, इसलिए मुझे एट से मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ क्वेश्चन में लास्ट जो स्टेप बची हमारी ये क्या है कि ट्वेंटी एट को हमें एट से मल्टीप्लाई करवाना है। Twenty eight multiply by eight last step बची हमारी। तो ट्वेंटी एट एट जा, अगर आपको टेबल नहीं याद है तो दिक्कत आती है, और आपको मुझे नहीं लगता कि आपको सारे बच्चों को ट्वेंटी एट तक की टेबल आती होगी। तो ट्वेंटी एट एट जा होता है two hundred twenty four, two hundred twenty four, और एरिया था इसलिए सेंटीमीटर स्क्वायर।